नमस्ते। रात को आप लोगों ने एक चीज़ तो मतलब कि पूरा कंट्रोवर्सी से भरा हुआ सीन देख रहे होंगे, कभी इसका वीडियो, कभी उसका वीडियो, कभी ये हो गया, कभी वो हो गया। हाँ, parmod premi भी उसमें लाइव आए हैं, फिर उनके राइटर भी लाइव आए हैं, और फिर khesari lal yadav के राइटर, मैनेजर सारे लोग लाइव आए हैं। और गाना चोरी का मुद्दा जो है एकदम हाई, जो टॉप लेवल का होता है, वो जो है एक दूसरे के ऊपर जो है आरोप लगाया जा रहा है। भाई मेरे, मुझे समझ में नहीं आता है कि चलो छोटे सिंगर का तो गाना चुराते हैं खेसारी लाल यादव, तो वो कुछ नहीं कर पाता है क्योंकि छोटा है, उसके पास उतना पैसा भी नहीं है, और खेसारी लाल यादव जैसे पावरफुल आदमी के साथ वो कुछ कर भी नहीं सकता है। लेकिन जब नीलकमल सिंह, समर सिंह, गुंजन सिंह, dipak dildar, parmod premi, यहाँ तक कि pawan Singh का भी गाना को जो है कॉपी गाते हैं खेसारी लाल यादव, तो फिर ये लोग भी कुछ एक्शन नहीं लेते हैं। क्यों? क्या ये लोग खुद चाहते हैं कि ऐसा कंट्रोवर्सी हो? इस बात से तो यही लगता है कि भाई मेरे ये लोग खुद ही चाहते हैं कि ये ऐसे ऐसे जो हैं वो कंट्रोवर्सी हो, और बाद में जो है पूरा कंट्रोवर्सी करके ये लोग जो हैं वो फिर गाने को खोल ही लेते हैं। आप लोग देखे हैं कि एक भी गाना जो है वो चोरी का मैटर हुआ, रितेश पांडे के साथ भी इनका मैटर हुआ था, तो उस समय भी कुछ समय के लिए ब्लॉक किया गया था गाना खेसारी लाल यादव का, लेकिन उसके बाद जो था वो गाना तो खुल गया था। या किसी और का, पिछला बार हल्दी वाला मैटर हुआ था parmod premi का, तो ब्लॉक हुआ फिर खुल गया। तो इससे आगे होता भी नहीं है कुछ। एक समय आप लोग को याद होगा कि dipak dildar का गाना खेसारी लाल यादव चुराए थे, तो dipak dildar ने बोला था कि पवन भैया को बीच में आके मतलब कुछ करना चाहिए। लेकिन यहाँ तो मैं देखता हूँ कि pawan Singh के गाना ही आरा वाला सॉन्ग को देखिए आप, कॉपी पेस्ट हो गया था, तो उस पर pawan Singh कुछ नहीं बोले। कई सिंगर ने pawan Singh से ये चीज़ मदद भी मांग ली है। जो छोटे हैं वो तो चलो ठीक है, लेकिन जो बड़े हैं parmod premi, Ritesh Pandey, इन सबको तो किसी का मदद का ज़रूरत नहीं है, ये सब खुद कर सकते हैं। लेकिन ये लोग कुछ नहीं करते हैं। और हमेशा जो है मैटर खेसारी लाल यादव को ही लेकर होता है, मतलब किसी का गाना चोरी हुआ तो खेसारी लाल यादव ही चोरी किए हैं। इससे पता चलता है कि खेसारी लाल यादव कितना बड़ा मतलब कि कंट्रोवर्सी करना चाहते हैं, क्योंकि अगर ऐसा ऐसा चोरी का मैटर होता तो कभी parmod premi Ritesh Pandey के बीच भी होता, या कभी समर सिंह रितेश पांडे के बीच में होता, या कभी pawan Singh या किसी parmod premi के बीच में होता, लेकिन ऐसा कभी भी नहीं होता है। तो मुझे लगता है कि कम से कम इन सारे सिंगरों को मिलकर एक यूनिटी बनाना चाहिए कि भाई ऐसे कैसे, मतलब कि जब मन हुआ तब किसी का गाना कोई चोरी कर ले रहा है। मान लीजिए कि आप लोग को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन जो इरशाद बेदर्दी हैं, अगर सही में उनका गाना लिखा हुआ है तो उनका करियर तो ख़त्म, क्योंकि पहले गाने में ही आप लोगों ने चोरी का आरोप लगा दिया उस बच्चे के साथ।
तो ऐसा नहीं होना चाहिए। सारे सिंगर कम से कम मान लो एक सिंगर बेहुदा निकल गया है या कुछ भी है या जो भी है, तो सारे सिंगर को तो कम से कम सोचना चाहिए कि किसी नए राइटर को, आप लोग का तो करियर टॉप पे हो गया लेकिन राइटर तो अभी नया है ना, और बहुत ऐसे राइटर नए नए आते हैं और जिनका पहला ही गाना पे चोरी का आरोप लग जाता है। तो इन सब चीज़ों पे थोड़ी सी ध्यान देनी चाहिए इंडस्ट्री को। सबको कान में तेल डाल के सोने की ज़रूरत नहीं है, कोई तो उठो यार। कहा जाता है कि जो मतलब कि क्राइम करता है, जो लोग जो हैं वो झूठ का सहारा लेते हैं, उनसे बड़ा दोषी वो होता है जो उसका साथ देता है, उस सब सुनने के बाद कुछ नहीं बोलता है। और ये स्थिति है भोजपुरी में कि छोटे लोगों को दबाया जाता है और बड़े लोग जो हैं वो शांत से देख रहे हैं, और एक ही आदमी जो द्वारा बार बार दबाया जा रहा है लेकिन फिर भी कोई कुछ नहीं बोल रहा है, सब शांति से चलो उसके साथ हो रहा है ना, लेकिन वन बाई वन बाई कर करके आज सारे लोगों का गाना चोरी किए हैं और फिर भी कोई कुछ नहीं बोल रहा है। बाकी आप लोग को क्या लगता है ज़रूर कमेंट में बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Love you all.